चाय से बालों को हमेशा के लिए काला करें। दोस्तों, आज हम जानते हैं कि चाय से हम अपने बालों को कैसे काला करें। आजकल के समय में कई लोग बड़ी जल्दी से बालों को काला करना चाहते हैं, इसलिए वे बाजार से केमिकल वाली डाई इस्तेमाल करते हैं। यह डाई बाल तो काले कर देती है पर बालों को जड़ से कमजोर भी कर देती है, जिसकी वजह के कारण हमारे बाल झड़ने लग जाते हैं और कई लोगों को यह स्किन पर एलर्जी कर देती है। कई लोग तो यह डाई इस्तेमाल नहीं कर सकते। अब हम एक Natural तरीके से घर पर ही बालों को काला करेंगे। चलो दोस्तों, जानते हैं कौन सी चीज हमें चाहिए। एक चम्मच इसमें चाय पत्ती। अब हम एक चम्मच इसमें चाय पत्ती का डालेंगे। चाय पत्ती भी हमारे बालों को Natural तरीके से काला करती है। इस बनाने के लिए एक चम्मच चाय को पानी में डालकर उबाल लेना है। जो हम बालों के लिए फेस पैक तैयार करेंगे यह उसमें इस्तेमाल करेंगे। एक चम्मच आंवला पाउडर। सबसे पहले हम एक चम्मच आंवला पाउडर लेंगे। आंवला पाउडर एक ऐसी नेचुरली चीज़ है जो कि हमारे बालों को काला भी करती है और साथ ही साथ जड़ें भी मजबूत करती है। एक चम्मच शिकाकाई पाउडर। अब हम एक चम्मच शिकाकाई पाउडर लेंगे। शिकाकाई पाउडर भी हमारे बालों को जड़ से काला करता है और गाना भी बनाता है। इसे आप किसी भी जनरल स्टोर से ले सकते हैं, यह बड़ी आसानी से मिल जाएगा। एक विटामिन ई की कैप्सूल। अब हम इसके अंदर एक विटामिन ई की कैप्सूल डालेंगे। विटामिन ई कैप्सूल हमारे बालों को सिल्की बनाता है, एक नेचुरली साइन भी देता। आप किसी मेडिकल से भी ले सकते हैं। अब आपने इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। यह फेस पैक बालों पर लगाने से पहले आपने अपने बालों को किस शैम्पू से धो लेना है और बाद में यह फेस पैक अप्लाई करना है। ऐसा करने से आपके बालों पर बड़ी अच्छी तरह यह इस पर असर करेगा। फिर इस फेस पैक को अपने बालों पर लगाकर आधे घंटे के लिए छोड़ देना है और बाद में आपने सिंपल पानी से बालों को धो लेना। यह बात ध्यान में रहे, आपने जो शैम्पू करना है वे अगले दिन करना है। अगर आप हफ्ते में एक बार ऐसा करते हैं है तो आपके बाल Natural तरीके से काले लगेंगे। हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल हैशमी वर्ल्ड को सब्सक्राइब करें और पाएं हर समस्या का घरेलू इलाज।